Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम पढ़ने जा रहे हैं INTELLECTUAL PROPERTY के बारे में। हम ये देखेंगे कि INTELLECTUAL PROPERTY होती क्या है और INTELLECTUAL PROPERTY RIGHTS क्या होते हैं और कौन-कौन सी वेरियस INTELLECTUAL PROPERTY है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें हम सारी INTELLECTUAL PROPERTY तो कवर नहीं कर पाएँगे इस वीडियो में, बाकी मैं बाकी नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी। इसमें कुछ ही, अ, INTELLECTUAL PROPERTY को हम कवर करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे इसकी डेफिनेशन कि what is INTELLECTUAL PROPERTY, IP exactly है क्या चीज़। INTELLECTUAL PROPERTY is everywhere. INTELLECTUAL PROPERTY आपको हर जगह मिलेगी। That is the music you listen to, the technology that makes your phone work, the design of your favourite car, the logo on your sneakers etcetera. देखिए INTELLECTUAL PROPERTY क्या है? INTELLECTUAL PROPERTY is everywhere, ये हर जगह है। अगर मैं सिंपल और सीधे शब्दों में बोलूं तो जितनी भी ह्यूमन क्रिएशंस हैं, आप कह सकते हो जो भी, अ, the creations of the human minds, जैसे कि कोई इन्वेंशन हो गया, कोई नई चीज़ इन्वेंट कर ली, या आप कह सकते हो कोई आर्टिस्टिक वर्क हो गया, या कोई सिंबल हो गया, ठीक है, या आप कोई कह सकते हो कोई इमेजेस हो गई या कोई लोगो हो गया, ये सारी चीज़ें आपकी INTELLECTUAL PROPERTY में आती हैं। ठीक है, हर चीज़ जो आप देख रहे हो, जो डिज़ाइन भी है ना फेवरेट कार का आपके, कोई आपकी कार है उसका भी फेवरेट डिज़ाइन है जो, वो भी आपका INTELLECTUAL PROPERTY में आता है। तो ये है क्या एग्जैक्टली? ये ह्यूमन क्रिएशन है, मतलब जो दिमाग की उपज है ना, जो क्रिएटिविटी है, अ, मनुष्य दिमाग की, वो आपकी INTELLECTUAL PROPERTY में आती है। ठीक है, अब देखिए एग्जैक्टली, अ, अब हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं कि कौन-कौन सी आपकी INTELLECTUAL PROPERTY होती है। तो सबसे पहले जो आपको यहाँ पे दिया हुआ है वो है आपका COPYRIGHT। ठीक है, तो COPYRIGHT एग्जैक्टली होता क्या है हम ये पढ़ेंगे। ठीक है, देखिए COPYRIGHT refers to the legal term, इसको थोड़ा फोल्ड कर लेते हैं। COPYRIGHT के बारे में हम ये भी पढ़ेंगे कि ऐसी कौन सी चीज़ें होती हैं जो COPYRIGHT कराने योग्य होती हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो COPYRIGHT आपकी नहीं भी कराई जाती हैं। ठीक है, देखिए COPYRIGHT एग्जैक्टली होता क्या है। COPYRIGHT refers to the legal term describing the rights given to the creators for their original literary, musical or artistic works, which allow them to control their subsequent use. अब देखिए ये किसी भी तरीके का ओरिजिनल लिटरेरी, म्यूजिकल और आर्टिस्टिक वर्क हो सकता है। ठीक है, मतलब COPYRIGHT क्या है? COPYRIGHT एक तरीके का, अ, एक एक्सक्लूसिव राइट होता है, मतलब एक अधिकार होता है जो कि उसके क्रिएटर को दिया जाता है, यानी उसके बनाने वाले को अधिकार दिया जाता है उसके ओरिजिनल लिटरेरी वर्क। लिटरेरी मतलब जैसे कोई बुक लिखना हो गई या कोई नॉवेल लिख दिया आपने, ठीक है, या कोई आपने म्यूजिक ऐसी बना दी है या कोई आर्टिस्टिक वर्क हो गया, ये सारी चीज़ें आपकी COPYRIGHT में आती हैं। आपने देखा होगा जो बुक्स आप यूज़ करते हो क्लास ट्वेल्थ में भी, तो उसमें लिखा रहता है कॉपीराइटेड, यानी कि इसको कोई, आप कैसे कह सकते हो, उसको ऐसे बोल सकते हैं कि ये एक एक्सक्लूसिव राइट होता है जो कि क्रिएटर को दिया जाता है ताकि जो कंटेंट उस क्रिएटर ने उस बुक में लिखा हुआ है उसको दोबारा से रिप्रोड्यूस करके कॉपीज का डिस्ट्रीब्यूशन ना किया जाए। देखिए जैसे मैं आपको बताती हूँ, अम, कोई बुक है, जैसे मान लीजिए संदीप गर्ग की बुक है बिजनेस स्टडीज़ की, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ में ज़्यादातर स्कूल्स में चलती है। तो अभी देखिए अगर कोई और, ये अगर कॉपीराइटेड मटेरियल है, ठीक है, इसको संदीप गर्ग ने COPYRIGHT किया हुआ है, तो वो क्या करेगा, वो उसने अगर उसका ये मटेरियल कोई कॉपी करता है और उसी सेम कंटेंट को वो रिप्रोड्यूस कर देता है और, अ, रिप्रोड्यूस करने के बाद उसकी डिस्ट्रीब्यूशन कर देता है कॉपीज़ की, और उसी एग्जैक्टली सब्जेक्ट मैटर जो लिखा हुआ है उस कंटेंट में कॉपी करके, तो उस केसेस में ये गलत काम है, ठीक है, ये अनऑथराइज्ड वर्क है। अगर आपने COPYRIGHT ले रखा है उस मटेरियल का तो आप नहीं ये काम कर सकते, वो गलत होगा, ठीक है। And what is protected under COPYRIGHT, देखिए एक फीचर अच्छा रह गया यहाँ पे। The unique feature of COPYRIGHT is that the protection of the work arises automatically, automatically, this word is very important, automatically as soon as the work come into existence. जैसा ही आपका काम एग्जिस्टेंस में आता है, मतलब आपका काम सामने आता है करके पूरा बन करके, उसी समय से आपका COPYRIGHT का एक अधिकार आपको मिल जाता है, ठीक है। और एक चीज और है इसकी, the registration of the content is not compulsory, ठीक है, but, uh, it is essential to exercise the rights in case of an infringement. मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप कंटेंट का, uh, क्या कहते हैं रजिस्ट्रेशन कराइए, बट ये ज़रूरी उस केस में हो जाता है कि आपको ये डर रहता है कि इसका COPYRIGHT जो है, मतलब जो आपका कंटेंट है वो चोरी ना हो जाए, तो लोग COPYRIGHT ले लेते हैं। अब कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें आप COPYRIGHT ले सकते हो, मतलब कुछ बच्चों को ये कंफ्यूजन रहती है मैम एग्जैक्टली किस चीज़ का COPYRIGHT हम ले सकते हैं। तो देखिए आपको यहाँ पे कंटेंट मैंने मार्क करा हुआ है, literary work, artistic work and dramatic work, हम तीन कैटेगरीज में इसको डिवाइड करते हैं, ठीक है। अभी हम इसमें पढ़ने जा रहे हैं कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं आपकी जिसमें आप इनको कैटेगराइज करते हो, तो क्या-क्या एग्जाम्पल्स आते हैं इनके, ठीक है। तो इनके एग्जाम्पल्स आप देखिए यहाँ पे क्या है, लिटरेरी वर्क में क्या आता है, बुक्स होती हैं, नॉवेल्स हो गई, पोयम हो गई, कंप्यूटर प्रोग्राम हो गए आपके, ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। आर्टिस्टिक वर्क में देखिए आपका क्या आता है, ड्राइंग्स आती हैं, लोगोज हो गए, पेंटिंग्स हो गई, इन चीज़ों को आप COPYRIGHT कराते हो। आप देखते हो ना स्कूल का अपना आपका खुद का लोगो होगा तो कोई और स्कूल का भी उसको कॉपी नहीं कर सकता, अगर कर लेगा तो फिर उसके अगेंस्ट केस हो जाएगा। तो क्या है, वो लोगो जो है वो कॉपीराइटेड है, कॉपीराइटेड इन सेंस मतलब कोई वो आपका लीगल है, वो रजिस्टर्ड है, वो उसे कोई कॉपी नहीं कर सकता उस लोगो को, ठीक है। फिर ड्रामेटिक वर्क में क्या आ गया आपका, म्यूजिकल वर्क है, साउंड रिकॉर्डिंग्स है, स्क्रीन प्ले है, ये म्यूजिक से रिलेटेड हो गया, ये आर्ट्स सेक्शन से रिलेटेड हो गया, और ये आपका लिटरेरी वर्क से रिलेटेड हो गया, यानी कि ये आपका लिटरेचर है, बुक्स हैं, नॉवेल्स हैं, उनसे रिलेटेड हो गया, ठीक है। तो ये आपने कंप्लीट किया COPYRIGHT का। अब हम जो नेक्स्ट पढ़ने जा रहे हैं वो हम नेक्स्ट पढ़ने जा रहे हैं TRADEMARK के बारे में। TRADEMARK the most important intellectual property जिसके बारे में अब हम पढ़ने जा रहे हैं। TRADEMARK के बारे में आप पढ़ेंगे कि TRADEMARK एग्जैक्टली होता क्या है और TRADEMARK जो एज एन INTELLECTUAL PROPERTY इसका क्या यूज है, ठीक है। देखिए TRADEMARK is any word, name और सिंबल। देखिए ये बहुत चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये किसी भी तरीके का वर्ड हो सकता है, नाम हो सकता है या सिंबल हो सकता है, ठीक है। That lets us identify the goods made by an individual, company और एन ऑर्गेनाइजेशन। देखिए TRADEMARK क्या है, ये किसी भी तरीके का गुड हो सकता है या किसी भी तरीके का, sorry I am very sorry, यहाँ पे यूज किया जाएगा एनी वर्ड, नेम और सिंबल, ठीक है। TRADEMARK किसी भी तरीके का शब्द होगा, ठीक है, या कोई नाम होगा या कोई सिंबल होगा, ठीक है। नाम हो सकता है किसी भी चीज का, जैसे आप कहते हो सिग्नेचर, ठीक है, या एक सिंबल हो सकता है, यानी कि आपने देखा होगा, मैं ऐसे बताती हूँ, ऐसे करके शायद कुछ, अ, वो होता है, उसका मार्क होता है, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, वुडलैंड, वुडलैंड का ये मार्क है, ठीक है। सिग्नेचर में ऐसे करके सिग्नेचर कुछ करके बना रहता है, ये क्या है, ये एक तरीके की TRADEMARK है। अब यही सिम-, सिंपल, यही सेम सिग्नेचर कोई और कंपनी यूज नहीं कर सकती। अगर किसी और कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन ने इसको कॉपी करने का कोशिश किया तो वो क्या होगा, उसके अगेंस्ट केस हो जाएगा। ये TRADEMARK है, कोई भी शब्द हो सकता है। अब कोई वर्ड है, कलोसल है, काजल है, अब कलोसल वर्ड कोई और कंपनी काजल की यूज करेगी तो उस पर केस हो जाएगा। That is something which is different from copyright. यही चीज COPYRIGHT से अलग है। COPYRIGHT कुछ अलग चीजों के लिए है, TRADEMARK कुछ अलग चीजों के लिए है, ठीक है। When a brand or a brand mark is registered, this line is very important, and legalized, it becomes a trademark. देखिए है क्या कि जब आपका कोई ब्रांड मार्क है, जैसे मान लीजिए एक मिल्क का कुछ साइन हो, ठीक है, कि आपको दिखाया जा रहा है कि कोई मटकी है और मिल्क का उसमें दिखा दिया कि निकल रहा है या जो भी है, और उसको कोई मतलब वो एक कॉमन ब्रांड का मार्क है, ठीक है। अब ये कंप-, यही सेम जो मार्क है, अगर कोई कंपनी अपने, अ, लिए उसको लीगलाइज करा ले या रजिस्टर करा ले, तो ऐसे केसेस में क्या होता है, वो लीगलाइज हो जाता है, वो रजिस्टर हो जाता है, तो वो TRADEMARK बन जाता है, ठीक है। तो जैसे ही वो TRADEMARK बन जाता है तो कोई और उसको यूज नहीं कर सकता। इसीलिए हम कहते हैं कि ऑल TRADEMARKS, यानी कि सारे TRADEMARK, यानी ऑल TRADEMARKS जो होते हैं वो आपके ब्रांड मार्क होते हैं, ठीक है। मतलब जितने TRADEMARKS होते हैं वो सारे ब्रांड मार्क होते हैं, बट सारे ब्रांड मार्क TRADEMARK नहीं होते। ये वाली स्टेटमेंट सही है, बट ये गलत है। ये क्यों सही है कि जो जितने भी ब्रांड मार्क होते हैं, जैसे ही आप उनको रजिस्टर करा लोगे वो तुरंत TRADEMARK बन जाएँगे आपके। बट जितने भी ब्रांड मार्क हैं वो TRADEMARK नहीं होते। क्यों? क्योंकि ज़रूरी तो नहीं है कि सारे ब्रांड मार्क ही रजिस्टर हो जाएं, कुछ ब्रांड मार्क्स आपके छूट भी सकते हैं। तो बस इसीलिए कहा जाता है कि जितने भी TRADEMARKS हैं, यानी कि all TRADEMARKS are brand mark. क्यों? क्योंकि वो ब्रांड मार्क रहे होंगे, इसीलिए रजिस्ट्रेशन के बाद वो TRADEMARK बन गए। पर सारे ब्रांड मार्क यानी कि all brand mark are TRADEMARKS, ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि सारे ब्रांड मार्क आपके TRADEMARK बन जाएं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, the registration of TRADEMARK is not compulsory, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि आप TRADEMARK को रजिस्टर कराओ under the act of 1999 TRADEMARK, but the registration of TRADEMARK helps to establish exclusive rights over the mark. यानी कि अगर आपने रजिस्टर करा लिया तो आपको एक अधिकार मिल जाता है कि आपका ये चीज़ कोई और यूज़ नहीं कर सकता है। तो TRADEMARK क्या है? वो किसी भी कंपनी के ब्रांड मार्क को एक तरीके से एक वो देता है, क्या कहते हैं, लीगल प्रोटेक्शन देता है। मतलब क्या है कि एक एक्सक्लूसिव राइट देता है कि ये चीज़ अब कोई और यूज़ नहीं कर सकता। और COPYRIGHT क्या है? COPYRIGHT इससे थोड़ा डिफरेंट है, वो आर्टिस्टिक वर्क है हो गया आपका, म्यूजिकल वर्क हो गया आपका, या आपका, अ, कोई और जैसे आप आर्टिस्टिक ड्रामेटिक वर्क हो गया आपका, इन चीज़ों के लिए हो गया वो आपका। और ये आपका कंपनीज के लिए हो गया, अलग चीज़ हो गई आपका TRADEMARK। तो आज आपने इस वीडियो में TRADEMARK और ब्रांड मार्क का डिफरेंस समझा, यानी कि ब्रांड मार्क तब तक ब्रांड मार्क रहता है जब तक कि वो लीगलाइज नहीं हो जाता या जब तक वो रजिस्टर्ड नहीं हो जाता। ठीक है, आपने पढ़ा INTELLECTUAL PROPERTY के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे इसके आगे के INTELLECTUAL PROPERTIES में, क्योंकि अभी हमारी बहुत सारी INTELLECTUAL PROPERTY हैं जो रिमेनिंग हैं। So that's all for today and I hope you like the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and also comment so that I can improve my content. Thank you.